अब देखो आप BEAUTY BLENDER कैसे यूज़ कर रहे हो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब BEAUTY BLENDER भी बहुत टाइप के हैं, टाइप के नहीं एक्चुअली टाइप आप बना देते हो उसका। जैसे फॉर एग्जांपल ये BEAUTY BLENDER है, ठीक है, अब ये भी BEAUTY BLENDER है। आपने फाउंडेशन ली, ठीक है, आपने स्टिपलिंग ब्रश यूज़ किया या पहले फाउंडेशन इंप्लीमेंट कर दी with your brush, foundation brush, then after आप जो भी अपना BEAUTY BLENDER ले रहे हो, first you need to see कि आपने उसे गीला किया लेकिन कितना गीला। अब ये डैम्प में है, ठीक है, डैम्प मतलब हो गया हार्डली वेटेड, ठीक है, ये वेटेड है ना ड्राई है ना एक्सट्रीम लेवल पे वेट है, ठीक है, डैम्प है, इसमें उतना है जितना ये सोक नहीं करेगा कोई भी आपका प्रोडक्ट। पर ये देखो इसमें मैं थोड़ा सा भी ऐसे कर रहा हूँ तो इसमें बहुत सा पानी है, इसमें से दिख रहा है आपको कि पानी बह रहा है। तो इतना पानी होगा तो ऑब्वियस सी बात है MAKEUP क्या कुछ भी उतरेगा, ऑब्वियस सी बात है ना। सो आप ऐसा लो, एक डैम्प BEAUTY BLENDER लो, तब आप उसे जेंटली डैपिंग करो तो कुछ भी नहीं आपका उतरने वाला।